हलो फ्रेंट्स वेलकम टू स्टडी स्थाल मैं सतिश कुमार एक बार फिर से लाया हूँ वही आप लोगों के लिए एंटॉनियम्स की सीरीज का अगला वीडियो दोस्तों पिछले वीडियो में लगातार हम लोग आपके लिए लेकर के आ रहे हैं वही एंटॉनियम्स उससे पहले हम लोग आपके लिए सिनोनियम्स लेकर के आये थे भई भले ही विटेज पांच नमबर का हो लेकिन मैं बार बार आपसे कहता हूँ अलमुस्ट हर एक वीडियो में आपसे कहता हूँ हम लोग किसी भी चीज़ को आसानी से नहीं छोड़ सकते क्योंकि अगर आप पांच नमबर छोड़ते हैं तो जरूरी नहीं है कि दूसरा भी पांच नमबर छोड़े या वो भी पांच नमबर की ढील आपकी तरह से बरते इसलिए हम नहीं चाहा दे कि किसी भी प्रकार से किसी भी तरीके से कोई ढील बरती जाए और आपके इन पांच नमबरों के तरह फोकस ना दिया जाए हर एक वीडियो यानि कि स्टडी स्थल चैनल पर हर एक वीडियो जो आता है वो आपके लिए ग्यान वर्धन का का काम कर रहा है तो दोस्तों इसलिए जरूरी है कि हम लोग सारे सब्जेक्ट के उपर बराबर फोकस मारें और सारे सब्जेक्ट को बहता तरीके से पकड़ा करके चलें जैसे हमने बागी सब्जेक्टों पाल के रखा है इसलिए एक एक वर्ड एक एक नमबर कीमती है इसलिए लग comment box तो आपके पास है comment में डादिएगा क्या चीज आपको चाहिए क्या चीज आपको नहीं मिल पा रही है कौन सी चीज आपको अच्छी लग रही है कौन सी चीज आपको अच्छी नहीं लग रही है दोस्तों सारी चीज़ें आप लोग डाल सकते हैं इसी चैनल के description में जो followings बाई जो नीचे लिखे हुए है ना दोस्तों उनके लिए ना आपको antonyms देने यानि उनके anti words आपको देने हैं तो सबसे पहले जो हमारे पास word लिखा हुआ है दोस्तों वो है native बाई native का मतलब तो होता है मूल या मूल निवासी मूल निवासी मूल या मूल निवासी दोस्तों जो दूसरा है दूसरा word हमारा लिखा गया है resident resident मतलब होता है दोस्तों निवासी और उसके बाद में हमारे पास में एक word है word है भी free free का मतलब होता है दोस्तों मुक्त या निशुल्क या फिर free आपको इसको not translatable भी है आप free को free भी बोल सकते हैं और आप अगर चाहें तो इसको आप आजाद भी बोल सकते हैं देखिए मैं कही कही सारे words आपको बताता हूं ताकि आप लोग सही तरीके से चीज़ों को connect कर पाएं ताकि आप लोग सही तरीके से चीज़ों पाएं और अगर आप नहीं जोड पा रहे हैं इसका मतलब है भई कहीं न कहीं तारकिक शक्ती की भी कमी हो सकती है मैं तो मेरा भरपूर प्रयास कर रहा हूं भई अगर फिर भी आपको लगता है कोई चीज आपको चाहिए फिर भी अगर आपको लगता है कोई वर्ड आपको अगर अलग से चीए तो या मुझे बताईएगा मैं वहीं तक आपको पहुँचा दूँगा उसी वर्ड के पास तक नेक्स वर्ड है भी हमारे पास में एलियन एलियन मतलब होता है दोस्तो परदेशी या फिर विदेशी तो देखिए एक तो होता है भी मूल निवासी और दूसरा होता है हमारे पास में परदेशी या फिर विदेशी इसलिए हम लोगों को अल्मोस्ट जो नेटिव वर्ड क जो एंटॉनियम है वह मिल ही चुका है जिसको हम लोग बोलते हैं दोस्तो एलियन अब एलियन है साफ सब हमें दिखाएं त्हरा विए एनटॉनियम है फिर भी मैं आपको आगे लेकर के चलूए बी वर्ड तो मैं आपको सारे के सारे किलियर करूँगा मेरा एक फंडा है questions करा हूँगा उनके चार-चार विकल्ब दूँगा एक question में आपको मिलते हैं पाँच word और पाँच ही मैं आपको question देता हूँ तो भाया total जो words हो जाते हैं वो 25 हो जाते हैं आप बहतर तरीके से अपने तरीके से आप set कर लीजेगा अपने तरीके साब चीजों को बिठा लीजेगा मैं तो बस यह चाहता हूँ विए आप बहतर तरीके से चीजों को बढ़ते रहें और सही तरीके से आप लोग अपने examen perform कर गया ही है मैं नहीं कहा रहा हूँ कि यह मैं कर रहा हूँ हमारी पूरी team इसके लिए आपके लिए समर्पित है वही पूरा का पूरा चैनल इस चीज के लिए समर्पित है कि आप कामियाब हो आप कामियाब हो और बस आप कामियाब हो चलिए दोस्तो वर्ड आता है भी heavenly heavenly का मतलब होता है दोस्तो देवए देखें वर्ड तो अल्मोस्ट हमें पहले ही मिल चुका था नेटिव एक होता है मूल निवासी और एलियन एक होता है परदेशी या विदेशी यानि कि इसका इंटॉनियम दोस्तो आप्शन नमबर तीन है यानि कि फर्स्ट क्वास्टन का जो आप्शन है वो तीसरा उप्शन है चरिए दोस्तों चलते हैं क्वास्टन नमबर दो की तरफ और क्वास्टन नमबर दो कहता है भी आप्शनल अपने आप्शन नाम का वर्ड सुना होगा आप्शन का मतलब बहुत होता है विकल्प और optional का मतलब होता है वेकलपिक वेकलपिक या चैनित चैनित जिसको हम लोग बोलते हैं या वेकलपिक बोलिए चैनित बोलिए compulsory का मतलब होता है भी जरूरी या निस्चित भी बोल सकते हैं हम इसको निस्चित या फिर जरूरी जिसको हम लोग बोल सकते हैं या हम लोग इसको अनिवार्य भी बोल सकते हैं अनिवार्य आज ना ये वाला काम करना compulsory है यानि कि ये वाला काम करना अनिवार है यानि कि ये वाला काम करना जरूरी है कई सारे words को तो आप generally भी हिंदी में सुनते होंगे जब लोग कई बार उनको आपको हिंदी के शब्दों से जोड़ करके relate करते है यानि कि जोड़ करके आपको बताते हैं वहां से भी कुछ थोड़ा-थोड़ा-थोड़ा-थोड़ा हम लोगो क्लीक होता है हमारे दिमाग में नेक्स लेकर के चलते हैं दोस्तों यह है इलक्टिव इलक्टिव मतलब भी वह होता है भी इलक्टिव मतलब भी होता है वे कल्पिक वे कल्पिक यह जिसको हम लोग चैनित बोल सकते हैं इसमें भी कोई फरशानी नहीं है भी चैनात्मक बोलें भी आप चैनित नहीं बोला है चैनात्मक और यहां भी दोस्तो चैनात्मक हो جाएगा āठात्मक नेक्स्ट वर दोस्तो फैनसीफल fanciful मतलब होता है भी kalpnick kalpnick जो original नहीं है kalpnick है original याने की सही याने की अच्छा जिसको हम लोग बोल सकते हैं original आप चाहें तो असली भी बोल सकते हैं और आप चाहें तो इसको मूल प्रती भी बोल सकते हैं मूल प्रती अब देखिएगा मैं आपको कई बार बता चुका हूँ इस बात को कि आपको इन वीडियो के माद्धिम से केवल एंटॉनियम्स सीखने को नहीं मिलेंगे जोस्तो आप इनके साथ सिनोनियम्स भी जान पाएंगे कुछ सिनोनियम्स की भी जानकारी आप लोगों को हो जाएगी जैसे ऑप्षिनल का मतलब मैंने आपको बताया भी वेकलपिक अगर हम बहुत ध्यान से यहां देखें हैं तो हमको एक चीज़ दिखाई देती है ऑप्षिनल मतलब वेकलपिक और एलेक्टिव मतलब वेकलपिक अगर यह कॉस्चं होता है कि आप इसमें सबसे बहतर इसका सिनोनियम धूणडियेगा यानि कि वर्ड ऑप्षिनल गा आपको सिनोनियम भूνडना है तो सबसे बहतर जो हमारे पास में इसका सिनोनियम है भाई वो तो है एलेक्टिव लेकिन यहां जो बात हम से कही जा रही है भाई गिव अन्टॉनीयम फोर दे फॉलींग, भाई अन्टॉन gjort देना है सिनौनियम नहीं देना है तो अन्टॉनियम देना है तो हम लोगों ने देखा भाई ये तो है वेकल्पिक और ये है अनिवार्य वो तो विकल्प में हैं आप चैनात्मक है करें करें ना करें इतने सारे विकल्प हैं अनिवारिया का मतलब भई एक ही चीज है यही कंपल सरी है एक ही चीज है यही जरूरी है लेकिन जो दो गर्ट्स नीचे के हैं उनको भी देख लेते हैं भई फैंसिफल मतलब काल्पनिक और ओरिजनल मतलब मूल प्रतिया असली बताया यह हुता है कालपनिक यह होता है असली दौनों एक दूसरे के कॉंटररी था है तो क्योंना फेंसिफुल का एंटॉनियंघ भी औरिजनल बता दिया जाए भाई बिल्कुल सभी बात है। आप चाहें तो फेंसिफुल का सकते हैं कोई परिशानी नहीं है अब मैंने इन पांचों वर्ड में से मैंने ये भी बताया कौन सा किसका एंटॉनियम हो सकता है और कौन किसका सिनॉनियम हो सकता है चलिए दोस्तों चलते हैं अपचारिक दूसरा वर्ड हम लोगों को मिला निस्चित और तीसरा वर्ड इसी के लिए आप विशिष्ट का इस्तेमाल भी कर सकते हैं आप विशिष्ट का इस्तेमाल भी कर सकते हैं आप चाहें तो खास वर्ड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं next word Ada informal in formal मतलब होता है अभी अन फटाई इस डेचिए अपचारिक ओ औरats नहीं पीम का मतलब होता है तो होता है और इसने और प्रिम जा होता है ऑ्न वह्ता है अलमुस्त हमारे सामने हैं इंटोनियम वर्ड प्रिम का लेजिन फिर भी नीचे के वर्ड को देख लेते हैं बई नीचे का वर्ड कहता है स्ट्रेट स्ट्रेट मिन्स होता है सीधा या फिर सटीक कोई मैच नहीं कर रहा है दोस्तों और नाइस मतलब होता है अच्छा बढ़िया जिसको हम लोग बोलते हैं ठीक है वई तीसरे कॉस्चन का यानि की प्रिम वर्ड का जिसक का सही जो हमारे पास विकल्प है जो सबसे बहतर इंटॉनियम हमारे पास है इसके लिए वहुता था यह इन फॉर्मल और इन फॉर्मल का मतलब होता है अनॉपचारी चलिए दुस्तों देखते हैं नीचे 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 मतलब नीचे वाला वर्ड और क्वास्चन नंबर च कहता है दोस्तों कुई सेंट कुई सेंट मतलग होता है दोस्तों निश्क्रिय निश्क्रिय और उसके बाद में होता है इन डिफरेंट डिफरेंट मिन्स होता है अलग और इन डिफरेंट का मतलग है जो अलग नहीं है याने की साधारन याने की साधारा याने की हम लोग चाहें तो बोल सकते हैं सिंपल याने की हम लोग चाहें तो बोल सकते हैं मामूली जो अलग नहीं है नेक्स्ट आता है दोस्तो एक्टिव एक्टिव मतलब होता है क्रियाशील एक्टिव मतलब होता है दोस्तो क्रियाशील आप चाहें तो इसको बोलें सक्रिय तेज आप चाहें तो इसको बोलें सक्रिय आप चाहें तो इसको बोलें तेज आप चाहें तो इसको और भी बहुत सारे वर्ड से संबोधित कर सकते हैं जैसे आप चुस्त भी बोल सकते हैं आप इसको फुर्तीला भी बोल सकत हैं आप इन में से जो चाहें वो बोलें यहां है निश्क्रिया यह einem क्रियाशील यहां है निस्क्रिया और यहां सक्रिया बड़ी सीधी सी बात है अंटॉनियम हम लोगों को मिल चुका है लेकिन फिर भी देखरें जो तो peaceful का मतलब क्या निकल करके आता है वही peaceful का जो मतलब होता है वो होता है शान्ती प्रिये peaceful मतलब होता है भी शान्ती प्रिये शान्ती प्रिये और दोस्तो word है dejected dejected का मतलब होता है भी उदास या फिर मुर्जाया हुआ उदास या फिर मुर्जाया हुआ इस तरी के से हम लोग चौथे वर्ड पर भी पहुंच गए हैं आप चाहें तो डिजेक्टिड वर्ड के लिए एक शब्द फीका का भी इस्तमाल कर सकते हैं तो चौथे कॉस्चन का सटीक एंटॉनियम जो हमरे पास है भाई वो है आप्शन नमबर भी कोई सेंट निश्करी है और एक्टिव सकरी है चलिए दोस्तों चलते हैं कॉस्चन नमबर पाँच की तरफ और कॉस्चन नमबर पाँच कहता है भी कॉस्चन नमबर पाँच है रिजिड और रिजिड का मतलब होता है भी सक्त या फिर कड़ा सक्त या कड़ा देखें, रिजिट का मतलब मैंने आपको बता है सक्त या कड़ा डेफिनिट का मतलब होता है डेफिनिट का मतलब होता भी निस्चित या जिसको हम लोग बोलते है स्पष्ट निस्चित या फिर स्पष्ट निस्चित या फिर स्पाष्ट फर्म का मतलब होता है कथोर या जिसको हम लोग बोलता है भई द्रड्ध फर्म, या तो कथोर बोलिए या निस्चित बोलिए या फिर आप चाहें तो बोल सकते है कड़ा, या फिर आप चाहें तो बोल सकते हैं भी नेक्स होता है दोस्तों flexible flexible का मतलब होता है भी लचीला या मुलायम बहुत बहुत common word है और बहुत ही common word होने के साथ साथ हमारे पांच में question का उत्तर भी है option number C क्योंकि पहला जो word हम लोगों ने पढ़ा rigid rigid का मतलब होता है सक्त और flexible का मतलब होता है लचीला या मुलायम तो इसका एंटॉनियम हम लोगों के पास है भी यानि की question number पांच का एंटॉनियम हमारे पास है C और हम लोग पहुंचते है adamant यानि की last के word पे और adamant का मतलब होता है भी अटल या हम लोग इसको हठी भी बोल सकते हैं किसी चीज़ पे अडा हुआ भी बोल सकते हैं अडा हुआ हठी अटल जो चाहें बोलिएगा सारे के सारे questions का एक एक करके और बड़ी आसानी से हम लोग जो देखते जा रहें ये आपकी vocabulary को बहुत मजबूद बना देगा मैं बताता हूँ एक नमबर आपको एंटॉनियम दे करके जाएगा एक नमबर आपको सिनोनियम दे करके जाएगे एक नमबर आपको वन वर्ड दे करके जाएगा और synonyms की कुछ वीडियो हमने डाल दी हैं एंटोनियम की कुछ वीडियो हम लो लगाता है डाल लें दोस्तों जल्दी आपके लेकर क्याएंगे one word substitution की भी कुछ वीडियो और paragraph उसके बाद में यानि कि paragraph जितना अच्छा आपका translation होगा भाई उतने ही बहतर तरीके से आप उसमेंसे दो नमबर निकाल सकते हैं अपने लिए और बढ़ा सकते हैं exam में अपना score मैं तो यही चाहता हूँ कि आप बढ़ाएं और पैट करें cross इनेरी इसी कामने के साथ आपको अगर वीडियो अच्छे लगते हैं बज़ लाइक करें और चैनल को करें सबस्क्राइब दोस्तों के साथ करें शेयर अगर अच्छे लगते हैं तो मिलते हैं फर अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद